प्यारे विद्यार्थियों, सब तो पहला आप सबनू मेरे वल्लों प्यार परी सच्छी अकाल जेकर तुसी आजे तक साधे चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता ता इसनू होने सब्सक्राइब कर लो ते नाल दी नाल बैल आइकन नो प्रेस कर देओ ता आजो साधियां सारियां लेटेस्ट वीडियो जे नोटिफिकेशन्स तो हाँ नो जल्दो जल्द मिल सकन अज जसी एट्थ कलास दे जड़े फाइनल एक्जैम होने ने उना दे लई, मैद दे एक्जैम दे लई, जड़े एक एक नमबर दे कोश्चन्स ने ओना दी करांगे रिवीजन, तो चलो शिरू कर देयां हाँ जी अपने कोल, फर्स्ट कोश्चन जो आ रहे है, ओ है के खाली था पर नहीं है, अपने कोल है, माइनस उन्नी बटे उनत्ती केंदा है नो किदे नाल गुना करिए के अपनू एक आंसर मिल जवे हाँ जी जदों आपन किसे संख्या नू उस दे गुनात्मक उल्ट यानि के उस दे रहसी प्रोकल या कहल ये के उस दे मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स दे नाल गुना कर देयां अपनू वन मिल दे है हुन मैनस उननी बटे उनत्ती दा गुनात्मक उल्ट यरा होएगा ओहो इस खाली थांच आएगा ऐऔहो बनेगा अपने को29 बटे उन्नी ते यरा इन्टी जड़ा मैनस है 2009 दे नाल लगा सक दे हैं आपका, सो मैनस 29 ओवर 19 आएगा इस दा आंसर जो के पर है C अप्षिन दे विच क्योंके ज़दो हो एं अपा-19 बटै उन्थी नू उन्थी बटै उन्थी नाल multiply करांगे ता 39 नाल 59 कैंसल हो जगा 19 दे नाल 19 कैंसल हो जगा 30 दे नाल ‌- gesprochen ता अपणनु एक अंशर इस दा मिल जेगा सो C option is the correct option है हाँ जी अगले दी काल करिए second question दी तब second question है अपने कोल के एना दे विच्चों चार जड़ीओं options रहे होना दे विच्चों केडी संख्या जड़ी 4 ते 8 दे विच्चकार स्थित है हाँ जी होना अपने कोल है 4 ते 8 4 ते 8 दे विच्चकार अपने कोल आंसर दे विच्चाएगा 6 क्योंके 4 तो ते 8 तो एहे बिल्कुल ब्रबर डिस्टेंस दे है यानि दो दो दे फर्कते है सो 6 इजड़ा बनेगा आंसर जो के पर अपने कोल B option दे विच्च ता B option इजड़ी correct option है हाज अपने कोमें हाज़ी जो के है 3 कोमें आपने कोल केंदप है केरी संख्या 2 अटे 3 दो 1 देनार पाज योग है यानि के 2 अटे 3 दो 1 देनार डिवाइड होंदी है हाज एईसी संख्या जड़ी 2 अटे 3 दिवाइड होंदी है ओहं even होएगी सो इवन संख्या मा इत्थे अपने कोलने 20 ते 24 एना दे विच्चों जेड़ा 24 है ओहो दो दे टेबल ते भी आंदा है ते तिन दे टेबल ची भी आंदा है एदा मनलब 24 है जेड़ा ओहो दो ते तिन दो नाल डिवाइड होएगा सो डी ओप्शन इस देले ही कुरेक्ट ओप्शन भणेगी हाँ जी अगला जेड़ा फूर्थ कोश्चन है एहे 16.1 एक्ससाइज है ते एहे तो अडेस लेबल दे विच्चों कड़ी जा चुकी है तो अडेस लेबल चाहे 16 चेप्टर दे विच्चों सिर्फ 16.2 ही सो आज सिर्फ कोश्चन है अपने कोल डायग्राम दित्ती होई है एते विच्चों x दा जेड़ा मुल है आपना पता करना है हाँ जी अपने कोई डायग्राम देविच दित्ता होया एक चत्रपो जी आनिके एक वाड्री लेटरल ते एक वाड्री लेटरल दे चारों कोणा दा जेड़ा जोड हुंद है 360 डिग्री 360 डिग्री होईगा यहना चारों कोणा दा जोड तो यहना नूँ आप जोड लेने है तो एकस प्लस 50 डिग्री प्लस 130 डिग्री प्लस 120 डिग्री ता ए होएगा आपने कोई 360 डिग्री दे इक्वल होण एदे विच्च ओं ए आपने कोई फर्दर आजेगा एकस प्लस हाँ जी इत्तों बनगे आपने कोई 250 ते आपजा विच्च पाके आजानगे 300 डिग्री ते समने है 360 डिग्री होना 300 है जड़ा 360 डिग्री जो जाके कट जेगा ता 60 डिग्री एकस दी जड़ी है वेल्यू आजेगी सो 60 डिग्री सही आंसर होएगा जो के पर आपने को बी ओप्शन दे विच ता बी ओप्शन इसले कुरेक्ट ओप्शन बनेगी अगे 6th question ते नजर मारिये ता ओह है केंदा 12 ते 13 दे वर्गां दे विच कारकिन्या प्राकिर्तिक संख्यामा हन means how many numbers are there between scares of 12 and 13 हाज जदो भी अपने कोल इस तरह दो लगातार संख्यामा दे वर्गां दे विच संख्यामा पुछिया होन ता होना चो जड़ी पहली संख्या होन दिया जित्तियां संख्यामा चो जिवें एथे 12 ओनों दो नल करदांगे multiply सो बारा दूना चोवी संख्यामा होन गया 12 ओनों दे 13 स्केर दे विच जड़ो इस तरह कोश्चन आज वे के दो लगातार संख्यामा दित्तियां होन ते उना दे वर्गां दे विच कार प्रकिर्थिक संख्यामा यानिके नैच्रल नमबर पुछे होन ता पहली संख्यामा डबल कर देना है जिमेत थे अपां 12 दा डबल कीते है अगले कोश्चन ते आन्या सेवन्थ कोश्चन ते कहन दे एक आयता कार मार्बल दे टुकडे दी लंबाई 3X चोड़ाई 5Y ता इस दा खेतर फाल जड़ा है वो पता करना है क्योंकि है आयता है ते आयत दा खेतर फाल अपने को लंबाई गुणा चोड़ाई so it means 3X ते 5Y इंदा नो करांगे अपां multiply so 3X इंटू 5Y जदो इंदा नो multiply करांगे ता जड़े आ numbers ने यह आपस्च multiply हो जानगे आजेगा 15 नाल X ते Y दोनों आजानगे so 15XY बनेगा इस दा आंसर देख देया केड़ी option दे विच्च है अपने कोल 15XY B option है so B option है इस दे लही अपने कोल होएगी correct option next question ते आन्या केंदा इक डाइग्राम दित्ती हुई है गन्ज समांतर चतर पोई दितता होया है ता उस दे विच्च आपा X दे Y दी value पता करने है very important question एह लगबग हर एक test दे विच्च आनदा जीड़ा third chapter दा ह हुंदा है अपने कोल so important question है हुँन देख देनों कि मैं solve कर सकते हैं आपका क्योंकि अपने कोल एह जी यू एन्स एक समांतर चतर पोई यानि के पहल एलोग्राम है इसलिए इस दिया ओपोजिट साइड़ ने जेडियां ओ आपस छोण गिया equal so 3X दी जेड़ी value है ओहो equal equals to 18 ता इत्तों आ जड़ा 3 है 18 नो जाके divide करेगा ता एकस आजेगा अपने कोल 18 over 3 cutting करके आजेगा 6 तो एकस आजेगा 6 अपने को तो एकस छे केड़ी option चाहिए सिरिफ इक option चाहिए c option ता c option इसलिए correct option होईगी हाँ आप वाइदी value भी कट के देख लेने हाँ हाँ जी 26 ते 3y-1 ने आपस चीकल होण गे so 3y-1 is equal to 26 आप 1 जाके add होजेगा उद्दर ता आजेगा 3y is equal to 27 फिरा 27 दी इस 3 ते होजेगी cutting मिल जेगा 9 so y-9 ते x आया अपने को 6 so y-9 ते x 6 c option चाहिए रहे हाँ इत्थे था है question एक नंबर चाहिए एह question तो हाँ नू दो नंबर चाहिए आ सकता है तो एदा त्यान रख्यो हाँ जी अग्गे आन्ने आप नाइन्थ question ते अप इना नू multiply करके the snack is the answer की बनेगा पहले आपना numbers देख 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 हाँ 6 2 ते 3 6 दुणी 12 ते 12 नू जब 3 नापना multiply करांगे ता मिलेगा आपना 36 so 36 आएगा 3 न चो एक minus यह तो answer देख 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 दें X d power 2 इत थे 1 इत थे 2 ते 1 3 3 ते 3 आ जड़ा हैगा X d power 3 3 ते 3 6 So X d power बाणजेगा 6 क्योंकि ज़़ों मैं multiply कर देयां ता जड़ी यहां powers हों दियांने हो add हो जन दियांने का ता जुड जन दियांने गुणा वेले इसलिए minus 36 X d power 6 A बनेगा answer जो के पर अपने को C option देविच सो C option इसलिए correct option होईगी minus A निशान दा खास्तियान रखने है कि ते ओ रह न जाए क्योंकि D option फिर बिना minus तो है जेकर तुसी minus नूँ consider ना कर देता तुसी D नूँ भी टिक कर सकते सी So minus A निशान दा खास्तियान रखने है क्योंकि A ही है जेड़ा एक गलती करान दा है ते marks कटे जान देने अगे आनने हैं 10th question ते 10th question है के अंदा बिन्दू A देने दे शांका पाँ पता करनेने हलांके 15th chapter दा question है ते 15th chapter दे विच्चों आवाली exercise तो हड़ेस लेबस चो कटी गई है क्योंकि 15.3 ही है होने जेड़ी तो हड़ेस लेबस चाहे फिर भी आपका कर लेने हैं बाए चांस कई वार question बारों मिल जान दा है सो ए देने दे शांक पता करने ने ए बिन्दू अपने कोल आ रहा ए तो अपना हीठा आजाना है x-axis थे पहला याद रख्यो x-axis थे आना है ते x-axis थे पहला है अपने कोल 4 सो इदे coordinates लिख दिया है पहला आएगा 4, फिर ए तो अपना इदर चल जाना है y-axis थे कित्थे पहुंचे अपना 5 थे ताम पिछे आजेगा अपने कोल 5 सो पॉइंट बनेगा 4, 5 सो डी option इदे लई होएगी correct option याद रखने है जेड़े भी बिंदू दे देशां का पुच्छे ने पहला उनू उत्तों x थे जाना है x थे उसदी value लबनी है वो पहला आएगी फेर y अली value आनेंगे सो इस तरह डी option इजली correct option बनगी हाँ जी अगले question ते जानने हाँ 11th question ते 5th chapter दे विचो संभावना दा question है केंदा लाल सेब पता करन दी संभावना यानिके probability पता करनी है लाल यानिके red किनने ने 1, 2, 3, 3, 1, 4 सो 4 red ने 4 होगे अपने को अनकूल प्रणाम यानिके favorable outcomes ते total ने अपने को 3, 3, 3, 6, 3, 1, 7 सो 4 over 7 इस दा आएगा answer जो के प्याए B option दे विचो अगला 12th question देखिए ता उननने पुछे है के ऐक पंज पुजी बहुपुज दे बाहरी कोना दे जोड किनना होनदा है हाँ जी बाहरी कोना दे जोड दी जदो गल होवे ता उह हमेशा ही 360 डिगरी होनदा है चाहे बोह पुझ किनिया वी पुझामा वाड़ा क्यों ना होवे चाहे पांज होण, छे होण, आठ होण, दास होण exterior angles दा साम हमेशा ही 360 degree हुन दा है अपने कोल हाँ जेकर interior दी गल करेगा interior angles दा जड़ा साम होएगा ओहो पता करंद ले अपने कोल formula हुन दा है n-2 into 180 degree जित्थे n की है number of sides ट्राइंगल लई ये है n तेन होएगा कोडिरेटल लई 4 उस्तो बाद 5 पुझ लई 5 6 पुझ लई 6 इस तरह एंदी वैलियो तुसी परके ओदे चो दो कटा के जिनना आया उन्हों 180 गुणा करके अंदर ले कोना दा जोड़ पता कार से दियों कि इससे भी पोली गन दे एक्स्टीरियर दा सामा हमेशा हुन दा है 360 degree इन्हों याद रखने तो देख देयां केड़ी option चपिया है 360 degree ए पे अपने कोल B option दे विच ताम B option इसले लई correct option बनेगी अग्गे अन्या 13th question ते question है 5 साल पहलना राज जोड़ी उमर की सी जेकर उस दी वर्तमान उमर X साल है हाँ जी होन दी एज है X 5 साल पिछे दी गल हो रही है पिछे दी जेकर गल हो रही है ताम ओदे विच्चों 5 कटाया जाएगा अग्गे 14th question देख देआ 4x is equal to 2x plus 18 होवे तां के अंदा x पता करो हाँ जी होना ए जड़ी अपने equation दित्ती होई है दे विच x दोने पास से मजूद है पहलना जड़ा हाँ वड़ा x वाली term है 4x उद्दर ले पास से 2x नों लेखे जावांगे तां की आएगा अपने को 4x दे विच्चों आ 2x इद्दर जुड़ दे पाएने ता उद्दर जाके माइनस हो जानेगे माइनस 2x तां दूज़े पास से 18 कला रह जेगा 4x चो 2x कटा के 2x आजेगा ते दूज़े पास से 18 फिर अगले स्टेप दे विच्चा 2x 18 नों जाके कट देगा डिवाइड का देगा ता नों अंसर आएगा इस दा जो के पे ऐस सी ओप्शन दे विच्चा सी ओप्शन इस देले प्रेक्ट ओप्शन बढ़ जेगी अगे अन्या फिफ्टीन्थ कोश्चन ते केंद है एक सम पुझी बहु पुझ दे हरे एक बाहरी कोण दा माप है पंताली डिग्री ता पुझा आमादी संखे यानिके नंबर ओफ साइड्स पता करना है हाँ जी नंबर ओफ साइड्स यानिके पुझा आमादी संखे दा फॉर्मिला होंदा है आपने कोण 360 डिग्री बटे बाहरी कोण ते बाहरी कोण है आपने कोण 55 डिग्री यानिके एकस्टी डियर एंगल ते होन 360 नूँ जदो आपने डिवाइड करांगे 45 ते तक इनना आजेगा ए आजेगा आपने कोण 8 सो एट होना जाइदा इस आंसर जो के पर आपने कोण यह ओप्शन दे विच्च हांजी अग्गे देख देयां 16 कोश्चन नूँ केंदा हेट लिख्या विच्चों केहडी संख्या पूरन कान है परफेक्ट क्यूब नंबर एना दे विच्चों केड़ा है हाँ जेदे लही जेकर तुसी थोड़ी जे क्यूब याद कर सकते हो तो बहुत ही वदिया गल है कट कट बारांक तक ता तो अनूँ क्यूब याद होन तांके तुसी इस तरह दे कोश्चन नूँ ड्रेक लिक आ सको ते विच्चों आपगा देखी है योंदा है योईगा है lotta थोड़े जे वर्ग 12 तक ता जेडे ने होता ही वन्हों याद होनेवचे काण जाएदे ने में इस्टा YS अधर्वाइस तुसी इनू फेक्टराइज करके भी पता कर सकते हूं कि यह दे प्राइम फेक्टर्स यानि के अप आई गुन खंड लब के उत्थों यह कोशन किता जा सकता है क्योंकि दो सोले हैं जेडा उह पहला जाएगा अपने कोल दोते ता अपने कोल आजेगा एक सो अ फिर दोते जाएगा एहे ता मिल जेगा चुरंजा फिर दोते जाएगा ता पनो मिल जेगा स्ताई फिर स्ताई तिनते जाएगा मिलेगा नो फिर तिनते ता तिन फिर एक वर तिनते जाएगा ता मिलेगा एक सो दो दा भी जेड़ा ट्रिपलेट है कंप्लीट है तिन दा भ प्रिपलेट का मिलीट है तो 216 ही है जड़ा हो पूर्ण कान होएगा अपने कोल अग्गे आन्या पांस तार में कोश्चन तेक हैं दा 3 रेस टू पार माइनस 2 एदी वेल्यू किन्नी होएगी पहला तारी जड़ी कात है इन्या प्लास बदलांगे 3 यानिके 3 ओवर 1 ओधी कात है माइनस 2 इन्या प्लास दी ता ये बाणजेगा अपने कोल 1 ओवर 3 ओधी पावर 2 जड़ों कि कात दा निशान बदलना होंदा है ता अपने अंदर वाळे नू उल्टा दिने होंदे है आ तेन ते एक ओल्ट जानेगे ये बाणजे एक बटे 3 होने एक बटे 3 दी पावर 2 दा मदलव एक बटे 3 गुणा एक बटे 3 सो ए आजेगा अपने कोल उपर एक ते एक दी गुणा तो एक थल्ले तेन ते तेन दी गुणा तो नू तो एक बटे नू इस दा बनेगा आंसर जोके पे आपने कोल बी ओप्शन दे विच हांजी अगे 18th question है जिल्डा केंद है वी तो वद ते चाली तो कट किताब बाँ वाले लोग कांदी गिनती किन्नी है हांजी एद दिता है आपनू किताब बाँ दी संख्या और वी तो वद ते चाली तो कट यानी वी तो चाली इनू देखने एदे आंसर भी ओप्शन कोरेक्ट ओप्शन है हांजी अगे अन्या अपना 19th question ते कहनदा बजारी मुल यानि के अंकित मुल x दे ते कटोती है ए पतिशत कटोती कहनदा किन्नी होवेगी एदे विच्चों हांजी अपने कोल जड़ी कटोती हुंदी है कटोती पतिशत उस दा फॉर्मिला हुंदै कटोती बटे अंकित मुल गुणा सो ते होण कटोती पतिशत यानि ए पतिशत ए आपन दित्ती होई या इदी जगा ते वैल्यू ए सो एदर आजेगा ए दुझे पास से उरे कटोती बटे अंकित मुल है अपने कोल एक्स सो बटे एक्स गुणा सो ए चो आपक टोती लबनी चानने या ता एक्स है जेड़ा हो ए नल गुणा हो जेगा सो ना दे हेठा चल जेगा सो ए बटे सो गुणा एक्स हाही बन जगा एक्स ते एक ठे आनगे आ देखो ते सो नूँ करेगा डिवाइड जमें एच देखी सकते तो एक्स बटे सो पे अपने को सी ओप्शन दे विच दा सी ओप्शन इस दे लई होएगी कुरेक्ट ओप्शन अगे आन्या वी में कोश्चन ते केंदा आए तदा खितरफाल पता करो अपनों लंबाई ते चोड़ाई देतीया हुई याने ते आए दा खितरफाल होंदा लंबाई गुणा चोड़ाई तो इस दा खितरफाल पता कर देयां अपने दोना वैल्यूज नों मल्टिप्लाई करांगे एनू ते एनू सो इदनों multiply करांगे ता अपने को आजेगा a plus b एदी गुणा a minus b देनाल हाँ जी यह ता अपने को direct formula होंदा है जो के होंदा है a square minus b square सो एब आजेगा इस दा answer जो के पर c option देविच था c option इस देले correct option होएगी अगले question ते अन्या 21st ते केंदा है लिखे में जो केड़ी पर में संख्या 0 ते 1 दे विचकार है हाँ जी 0 ते 1 दे विचकार आता एक तो वड़ी होएगी जड़ी पहली है क्योंके जदो वी answer वड़ा होवे हर्तो ता वो एक तो वड़ी होंदी है हाँ जी 2 बटे 7 जेड़ी जी दे विच अंश हर नलों चोट है means numerator चोट है denominator तो एदा ही अंसर अपने को 0 दश्मलव कुछ मिलेगा सो एही 0 ते 1 दे विचकार होएगी सो दूजी ओप्षन है इसले लिए क्रेक्ट ओप्षन है हाँ जी अग्गे अन्या 22 कोश्यन ते कहना minus 2 बटे 5 दा गुणातमक ओल्ट की होएगा हाँ जी minus 2 बटे 5 दा गुणातमक ओल्ट लबदेया होया 2 बटे 5 दा गुणातमक ओल्ट आके 5 बटे 2 मिल जेगा नाल माइनस सो माइनस 5 बटे 2 इसले बनेगा अंसर सो दूजी ओप्षन इसले लिए क्रेक्ट ओप्षन है अग्गे तेही माँ कोश्यन है नो दे विचों M नो कटा उटते की मिलेगा हाँ जी 9 माइनस M इस तरहां अपने कोल आंसर आजेगा जो के पर दूजी ओप्षन दे विचो ट्वेंटी फोर्थ कोश्यन ते आन्या केंदा एक सिक्का एक बार उचाले जान्दा है हेड पराप्त होन दी संभावना यानि चित्ती संभावना आपकानू पता है सिक्का उचालन ते एक हेड होन दे है ते एक होन दे है अपने कोल टेल हेड भी एक टेल भी एक ते हेड पता करना होँए चाहे टेल लई भी आजवे एही कोश्यन तांसमा आवना बनेगी एक अनकूल नतीजे बटे कूल नतीजे दो सो एक बटे दो इस दा बनेगा अंसर ते उन्हाने पुछे है कि इना चों केड़ी option correct होएगी 0 ते 1 दे विचकार के अंसर आएगा हाँ जी आपा देख सकते हैं 1 बटे 2 है जिड़ा एह 0.5 दे बरबर होंदा है तो 0 ते 1 दे विचकार ही अंसर मिलेगा पहली option correct होएगी जीरो ता अपनों मिलदाने प्यास होए नहीं सही हो सकती एक भी नहीं सही ते ना चों कोई नहीं एता correct है यह नहीं क्योंकि आपनों पहले यह answer मिल चुका है हाँ जी अगला question है ते इन दी power 0 दा किना मुल होएगा किसे दीवी power 0 हमेशा एक दे बराबर होंदी है सो तीजी option इस दे लए correct option होएगी अपने को स्टूडेंट्स मैंनों उमीद है जो आज जा पाँ एक एक नमबर दे questions दी revision किती है ए तो हाँ नों चंगी तरह समझ आगे होणगे फिर भी कोई problem होए ता तुसे मैंने कमेंट करके या whatsapp दे थरू पुछ सकते हो वीडियो चंगी लगी होए ता इसनों लाइक करना ते अपने होर फ्रेंड्स ते स्टूडेंट्स ते ना शेयर जरूर करना ते वीडियो नों लास तक देखलने तो अड़ास आ रहे हैंदा थैंक्स